तो सभी स्टूडेंट जो भी 10th class में पढ़ रहे हैं, प्री बोर्ड के असाइनमेंट चल रहे हैं, यानी प्री बोर्ड एग्जाम चल रहे हैं, ये class 10th का विज्ञान का पेपर है। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे ऑप्शन टाइप, मैं उसके बारे में बताने वाला हूँ, और बड़े-बड़े क्वेश्चन भी पूछे गए थे। सबसे पहले एक एक नंबर के आए थे सेक्शन ए में, और ये 60 नंबर का पेपर था प्री बोर्ड का। और यहाँ पर देखिए ये जो क्वेश्चन है काफ़ी लड़के पूछ रहे हैं और मैंने इसके क्वेश्चन के ऊपर बहुत मेहनत की है और इस क्वेश्चन का आंसर निकाला है। इसमें पूछा गया था इंद्रधनुष का निर्माण कैसे होता है, तो इसका जो आंसर है ख, यानी अपवर्तन, विक्षेपण और कुल आंतरिक परावर्तन, ये इसका राइट आंसर है। यानी इंग्लिश में बात करूँ तो इसका राइट आंसर बी है। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट पेज पर। तो सबसे पहले यहाँ पर जो सेकंड का जो आंसर है वो है ख, ग, ग यानी आधी, हाफ, सी। इसके अलावा थर्ड का जो क्वेश्चन का आंसर है इसमें जैव निम्नीकरणीय और अजैव निम्नीकरणीय कचरे के बारे में पूछा गया है कि हम अलग-अलग क्यों फेंकना, फेंकना चाहिए। तो जो इसका राइट आंसर है वो है दोस्तों यहाँ पर आपको लिखना है, यानी कि इस तरह आपको लिखना है। जो जैव निम्नीकरणीय अपशिष्ट कहलाते हैं वो कौन से पदार्थ होते हैं, जैसे घरेलू कचरा, रुई पट्टी, जैव चिकित्सा अपशिष्ट। वे अपशिष्ट पदार्थ जिनका जैविक कारकों के द्वारा अपघटन नहीं होता अजैव निम्नीकरणीय अपशिष्ट कहलाते हैं, जैसे कि प्लास्टिक की बोतलें, पॉलीथीन, कांच, सीरीज आदि। यानी कि अगर आपने एग्जाम्पल के तौर पे लिखा है कि जैव निम्नीकरणीय या फिर अजैव निम्नीकरणीय कौन-कौन से पदार्थ होते हैं, तो उसमें भी आपको 2 नंबर या फिर 1 नंबर मिल जाएगा। इसके अलावा है दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है जैसे आप देख रहे हैं, यानी कि फोर्थ क्वेश्चन, तो इसमें आपको पूछा गया है मानव नेत्र के बारे में, यानी इसके भागों का कार्य बताए, जैसे कॉर्निया, पुतली। इसका जो आंसर है आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, यहाँ पर आ रहा है पुतली, यानी पुतली को हम कॉर्निया भी बोलते हैं, का कार्य क्या है। जब प्रकाश में प्रवेश करता है, आंख में प्रवेश करता है तो अधिकांश अपवर्तन पुतली की तरह पर होता है। पुतली प्रकाश को आंखों में प्रवेश करने की अनुमति देता है। सेकंड यहाँ पर है, यानी कि आपको इतना अगर लिख दिया तो आपको यहाँ पर 1 नंबर बिल्कुल आराम से मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन है 5, यानी आपको यहाँ पर 9 ओम प्रतिरोध वाले 3 प्रतिरोधी को किस प्रकार जोड़ने की संयुक्त की कुल प्रतिरोध क्षमता निम्नलिखित हो, यानी कि आपको इसके फॉर्मूला के हिसाब से करना था। इसको राइट आंसर दोस्तों 6 ओम है, यानी 6। और ऊर्जा के यानी कि आदर्श स्रोत के गुण क्या गुण है इसके बारे में आपको बताना है, तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ऊर्जा वाला क्वेश्चन का क्या आंसर है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है निम्नलिखित गुण होते हैं, यानी कि नंबर वन, इकाई द्रव्यमान का आयतन ऊर्जा स्रोत से अधिक मात्रा में कार्य होना चाहिए। नंबर सेकंड, यह आसानी से प्राप्त होने वाला होना चाहिए। नंबर थ्री, इसका भंडार और परिवहन भी आसान होना चाहिए। नंबर फोर, यह सस्ता होना चाहिए। तो इसके यहाँ पर स्रोत हैं ये जो मैंने आपको डिस्प्ले में दिखाए हैं। उसके बाद सातवां क्वेश्चन है, ये आपका लिखने वाला है, बड़े बड़े बांधों का निर्माण करते समय किन किन समस्याओं का विशेष रूप से समाधान किया जाना चाहिए। आठवां क्वेश्चन है, यानी विद्युत मोटर का कार्यविधि आपको ये करना था, इसके चार अंक आपको मिलेंगे, थोड़ा लंबा। विद्युत जो मोटर होती है कैसे उस वो कार्य करती है, इसके बारे में आपको लिखना था। नाइनवा क्वेश्चन है, दो नंबर का है, इसके बारे में आपको अप, अवतल दर्पण यानी इसकी आपको यहाँ पर फोकस सेंटीमीटर में दी गई है, ऊंची से ऊंची वस्तु जो है आपको फोर सेंटीमीटर में दिया है, फॉर्मूला लगा के सूत्र लगा के आपको इसका निकालना है आंसर। उसके बाद ये आपका चार नंबर का है। उसके बाद ये यहाँ पर आपका दो दो नंबर का मोटर कारों में उत्तल दर्पण और पश्चात दृश्य दर्पणों के लिए वृत्तीय क्यों दी जाती है, यानी कि जो कार वगैरह में शीशे लगे होते हैं बैकग्राउंड देखने के लिए, उसके बारे में उल्लेख किया है। तो आपने आई होप आपने पढ़ा होगा तो आपने किया भी होगा, इसलिए आगे भी आपको लिखने वाले क्वेश्चन मिलेंगे। इसके अलावा फिर ऑप्शन वाले क्वेश्चन आ जाते हैं सेक्शन बी में कुछ ऑप्शन वाले। तो दोस्तों ये भी जो मैंने आंसर है बिल्कुल आपके लिए निकाला है बड़ी मुश्किल से, जिसका राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर है डी, यानी कि जर्मेनियम। यानी मेंडलीफ मेंडलीफ ने अपनी आवर्त सारणी बनाई थी जिसमें उसने कुछ रिक्त स्थान छोड़े थे भी, यानी कि आने वाले समय में उस रिक्त स्थान पर ये इस तरह के जो तत्व हैं वो रखे जाएंगे। तो इसका राइट आंसर डी है। उसके बाद यहाँ पर है ग्यारहवें का जो राइट आंसर है वो दोस्तों एच सी एल है। काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर ए आंसर करके आए, लेकिन जिसका राइट आंसर है वो है बी। उसके बाद यहाँ पर बारहवां क्वेश्चन आपको पीएच मान निकालना है, आपको सूत्र लगा के एक नंबर का है। ये आपके लिखने वाले क्वेश्चन हैं जितने आप देख रहे हैं, ये सभी आपके लिखने वाले क्वेश्चन हैं, तो मैं आपको नहीं बता सकता क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। ये सभी आपके लिखने वाले क्वेश्चन हैं। आई होप आपने पढ़ा होगा अच्छे से, आपके टीचर ने पढ़ाया होगा तो आपने लिखा होगा, तो ये सब पढ़ने वाले क्वेश्चन हैं। उसके बाद ये सिर्फ एक नंबर का आ चुका है। एक युग्म जिसे पिता से एक्स गुण सूत्र प्राप्त होता है तो होने वाला शिशु होगा, तो यानी कि बी इसका आंसर है। अगर पिता से एक्स गुण मिलता है तो माता के अंदर एक्स एक्स गुण होते हैं, तो पुत्री यानी लड़की यहाँ पर पैदा होगी, तो इसका राइट आंसर बी है। उसके बाद यहाँ पर फिर ये आपका एक एक अंक अंकों यहाँ पर आ जाता है। इनका शरीर में स्थिति और संतुलन किसके द्वारा नियंत्रण होता है, तो यहाँ पर इसका है मैंडुला, मैंडुला यानी बीस का राइट आंसर है। और उसके बाद बीस का मुझे आप आंसर बताइए कि बीस का राइट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में, देखता हूँ आपको भी क्या कुछ आता है। ये लिखने वाला क्वेश्चन है, यानी आपको एक लाइन लिखनी पड़ेगी इसके बारे में, चिंता का विषय क्यों है इसके बारे में, सी एफ सी एस का न्यूरॉन के बारे में आपको लिखना है। तेईसवें का भी आपको लिखना है यहाँ पर, इसमें आपको यानी कि पहचान करना है कीट के पंख, चमगादड़ के पंख, छिपकली के अग्रपाद और पक्षी के अग्रपाद, यानी समरूप और समजात अंगों की पहचान करनी है कि दोनों में कौन-कौन समान है। उसके बाद फिर यहाँ पर आ जाता है चौबीसवां क्वेश्चन, तो चौबीसवें क्वेश्चन में भी आपको लिखना है। पच्चीसवें क्वेश्चन में आपको मेंडल के बारे में द्वारा कैसे पता चला कि लक्षण प्रभावी या प्रभावी होते हैं। मेंडल जो थे उसके पास मटर का पौधा था, उसके लिए उसने यहाँ पर एक संरचना की थी। छब्बीसवें का भी आपको लिखना है यहाँ पर इस तरह से, और आपने पढ़ा होगा तो आप लिख देंगे। उसके बाद सत्ताईसवें का आपका लिखने वाला क्वेश्चन है एक एक नंबर का। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों ये आपका चार नंबर का है, या तो आप ये कीजिए या फिर और में आपको जो दिया गया है ये कीजिए। तो ये वीडियो यहाँ पर समाप्त होती है। मैंने आपको पूरा पेपर करवा दिया है। जो लिखने वाला था वो मैंने आपको बताया कि आपने लिखना पड़ेगा, जो ऑप्शन टाइप था वो मैंने आपको बता दिया है। तो इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। Thanks for watching.